अबी तक आपने मेरे चैनल को सब्स्ट्राइब नहीं किया तो तुरंती सब्स्ट्राइब कीजिए और साथ में और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दिजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे कॉंपेक्ट SUV सेग्मेंट में एक और धमाकेदार एंट्री होने वाली है दोस्तों जी हाँ दोस्तों निसान अपनी कॉंपेक्ट SUV मैगनाइट को बहुत ही जल्दी इंडिया में लाँच करने वाली है जिसका रिसेंडली टीजर भी जारी कर दिया दोस्तों और अगर हम इसकी लाँच डेट की बात करें तो जुलाई 2020 ये लाँच होने वाली है इंडिया में और इसकी एक्सपेक्टड प्राइसिंग रहने वाली है दोस्तों 628.50 लैक एक शोरूम दिली निसान मैगनाइट कॉंपेक्ट SUV सेग्मेंट में अब तक की सबसे सस्ती कॉंपेक्ट SUV होने व वाली है मारुती सुजुकी की बिटारा ब्रेजा, टाटा, नेक्शोन, महिंद्रा एक शोबी 3OO, फोर्ड एको स्पोर्ट, हुंदे, वेन्यू, किया मोटर की अपकेमिंग कॉंपेक्ट SUV किया सोनेट और रैनो की अपकेमिंग कॉंपेक्ट SUV काईगर से होने वाली है दोस्त निसान इस कॉंपेक्ट SUV को मोडिफाइड CMFA प्लेट फार्म पे त्यार कर रही है, इसी प्लेट फार्म पे रैनो की कुईट को भी बनाए गए है दोस्तु जहां तक डिजाइन और डाइनमिक्स की बात करें तो इसके फ्रंट प्रोफाइल में आपको मिलने वाले हैं LED डे टाइम रनिंग लाइट और प्रोजिक्टर हैट लैम्प की कॉंबिनेशन और नीचे फॉग लेम आपको प्रोजिक्टर फॉग लेम दिया जा सकता है दोस् 16-inch के diamond cut alloy wheel आपको मिलने वाले हैं दोस्तों जिसका size रहने वाला है 215, 60R16 और 4 तरह body cladding मिलने वाले हैं और अगर हम बात करें तो इसमें आपको body clad warm with LED tone indicator मिलने वाले है window line पूरी तरह black out किया गया है और side में दिया गया है chrome garnish और दिया गया है बहुती सांदार silver color में roof rail, saakfin antenna integrated spoiler with high mounted stop lamp बहुती सांदार, tail lamp प्रोबाइट किया गया है जिसका टीजर बहले भी जारी किया गया था जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हो, night के समय में काफी attractive यहां पे look देने वाले हैं दोस्तों जहां तक engine की बात करें तो इसमें आपको मिलने वाली है दोस्तों PS6 compliant 1 liter 3 cylinder TCE turbo charge petrol engine जहां तक power specification की बात करें तो 99 PSP की power and 160 NM का peak torque generate करने वाला है दोस्तों और transmission के अगर हम बात करें तो इसमें आपको मिलने वाली है 5 speed manual and CBT automatic gearbox और mileage के अगर हम बात करें तो इसमें आपको मिलने वाली है 18 to 20 kmpl की mileage ठीक यही engine Renault की upcoming compact SUV काइगर और triber MPB में भी आपको मिलने वाली है दोस्तों जहां तक interior की बात करें तो काफी premium interior रहने वाली है Nissan Magnite की इसमें dual tone dashboard के साथ dual tone leather apposter आपको मिलने वाली है center console में मिलने वाले है दोस्तों armrest with cool club box और यहां पे मिलने वाले है दोस्तों आपको काफी सांदार 8 इंच का touch screen infotainment system जो की support करने वाला है दोस्तों apple carplay android auto bluetooth connectivity navigation radio fm aux and usb को और साथ ही इसमें दिया गया है flat bottom tiltable telescope leather wrapped steering wheel जिसके left side audio mounted control and right side दिया गया है cruise control और इसके top in variant में आपको automatic climate control and lower variant में मिलने वाले है manual climate control center console में आपको मिलने वाले है दोस्तों silver inserts जिससे काफी enhance हो जाते है इसके interior profile safety features में आपको इसमें मिलने वाले है dual airbag ABS with EBD with brake assist electronic stability program with hill hold assistance reverse parking sensors top in variant में 360 degree camera lower variant में आपको मिलने वाले है reverse parking camera seat belt reminder driver side end go passenger side keyless entry push start stop button tire pressure monitoring system isopic child seat increase height adjustable driver seat belt engine immobilizer front impact beam side impact beam anti theft device speed alert system जैसे premium safety features मिलने वाले है चले दोस्तों बात करते हैं निसान मैगनाइट के dimensions की तो length 3995 mm width 1750 mm height 1600 mm wheelbase 2600 mm and ground clearance रहने वाला है 200 mm ये थी दोस्तों latest update निसान मैगनाइट से related information आपको कैसे लगी नीचे comment section में ज़रू बताएगा दोस्तों और एक like तो बनता है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो बे तब तक के लिए thank you, दन्यबाद, जैहे